Hi everybody, this is Shalu here. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन की। आज हम इसके इंट्रोडक्शन को देखने की कोशिश करेंगे। आप सोशियोलॉजी में एक सब्जेक्ट पढ़ेंगे जिसका नाम है sociology of education. तो उसको समझने के लिए यहाँ पे आप कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन को समझना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम इसको देखते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, उसको पहले समझ लीजिए। जैसे कि आपने कई बार अपने माता पिताओं से या फिर टीचर से कहते हुए सुना होगा कि अगर आप समाज में एक अच्छी जॉब पा लेंगे तो आपको बहुत ही मान सम्मान मिलेगा, है ना, आप बहुत ही एक बेहतर पर्सन बनोगे। तो आपने कभी सोचा है कि इतना ज़्यादा यहाँ पे जो एजुकेशन है उसको इम्पोर्टेंस क्यों दी जाती है, आखिर ये कंसेप्ट क्या है एजुकेशन का, ये आपने क्या कभी सोचा है? तो यहाँ पे दूसरी बात यहाँ पे ये कही गई है कि क्या आपको अपने जीवन निर्वाह करने के लिए और समाज में प्रतिष्ठा प्राप्त करने के लिए एजुकेशन का एकमात्र साधन है, ठीक है। और यहाँ पे तीसरी बात ये कही गई कि लोग जो है ना वो सोचते हैं कई बार कि अगर क्या एजुकेशन से ही हम अपने जो व्यक्तित्व है उसको निखार सकते हैं, उसमें पर्सनालिटी को बेटर कर सकते हैं, ओके। और उसके बाद यहाँ पे जो लास्ट में बात कही गई है वो ये कहे कि देखिए जो एजुकेशन है ना वो क्या होता है, हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल्स हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ है स्कूल्स में सीखने और सिखाने की क्रिया एक्टिविटीज़ तक ही सीमित है। तो यहाँ पे इन सारे जो इतने भी क्वेश्चंस है ना, इन सभी का जो आंसर है वो हम इस वीडियो में देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो इसका मीनिंग है, एजुकेशन का मीनिंग जो है ना वो आपका एक तरीके से एक टर्म ही नहीं है। यहाँ पे केवल आपकी शिक्षा तक, शिक्षित करने से सीमित नहीं है ये, इस बात को ध्यान रखिए कि सिर्फ आपका पढ़ना है या फिर आपको ज्ञान प्रदान करने से नहीं इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, बल्कि देखिए इसका उद्देश्य ये होता है कि आप जो सोसाइटी में जिस तरीके से व्यवहार करना है उसका आपको ज्ञान कराता है, आपको जो लोगों के साथ आपको तालमेल बिठाना है, है ना, इसकी एक समझ देता है आपको। और यहाँ पे आप जो आपके पास ज्ञान है, जो नॉलेज है, उसका आप यूज़ कर सकते हैं समाज के विकास में। क्योंकि देखिए अगर आपके पास जो भी नॉलेज है, जो भी चीज़ें आपने गेन करी हैं, अगर आपका उसका जो यूज़ है वो समाज के कल्याण में नहीं करोगे तो उस नॉलेज का, उस एजुकेशन का कोई महत्व नहीं है, राइट। तो ये बात है। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं कि ये इन्हांस करता है आपके इंडिविजुअल की पर्सनालिटी को। क्या करता है, इंडिविजुअल की पर्सनालिटी को काफ़ी इन्हांस करता है, आप एक बहुत ही बेहतर पर्सन बनते हो और आपको एक प्रोवाइड करता है कॉन्फिडेंस, ताकि आप दुनिया को फेस कर सको। देखिए हमारे जीवन में क्या होता है, हम बहुत सारी हमको परेशानियां हमारी ज़िंदगी में आती हैं, सुख भी है दुख भी है, लेकिन क्या होता है जब हमें परेशानियां आती हैं तो हम बहुत ही परेशान हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं। तो उसके लिए हमारे पास एजुकेशन होना ज़रूरी है ताकि हमारे पास एक अवेयरनेस हो सके, जो प्रॉब्लम आई है उस पर हम अच्छे तरीके से उससे लड़ सके और उसको फेस करके आगे बढ़ सके। तो यहाँ पे हमको एजुकेशन कॉन्फिडेंस भी प्रोवाइड कराती है, राइट।
अगर हम लार्जर सेंस में बात करेंगे तो यहाँ पे ये हमारे एक तरह से माइंड को, कैरेक्टर को, फिजिकल एबिलिटी को एक बहुत ही अच्छा बनाती है, एक इंडिविजुअल की पर्सनालिटी को इन्हांस करती है बेसिकली। और यहाँ पे अगर हम टेक्निकल सेंस में देखेंगे तो एजुकेशन क्या है, एक प्रोसेस है। मतलब यहाँ पे देखिए क्या होता है कि जैसे हमारे माता पिता हैं, उनके जो फादर ने उनको शिक्षा दी थी, जो भी वैल्यूज दी थी, जो भी संस्कार सिखाए थे, तो वो क्या होती है ना, जो आपकी नॉलेज हो गई, स्किल्स हो गई, वैल्यूज हो गई, वो आपकी एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होती है। सो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, आगे बात करते हैं। अब देखिए जो एजुकेशन है वो क्या है, एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। मतलब आप जब पैदा होते हो ना, जब से आप पैदा होते हो और जब आ, मतलब कि मृत्यु तक, ठीक है, तो वहां पे उस पूरी प्रोसेस में आप जिंदगी भर कुछ ना कुछ सीखते रहते हो। जैसे कि कोई बच्चा होता है तो सबसे पहले वो क्या करता है, वो उसकी सारी सेंसेस काम कर रही होती हैं, तो वो क्या करता है, अपने आसपास के एनवायरनमेंट को देखता है। आप किसी भी लैंग्वेजेस में बोल रहे हो तो वो आपको देखने की कोशिश करेगा, ठीक उसी तरीके से फिर बोलेगा जब वो बड़ा होगा। सबसे पहले वो माँ कहते हैं, तो यहाँ पे हम लोग अपने एनवायरनमेंट से सब कुछ सीखते हैं। सो यहाँ पे वही है कि जो एक एजुकेशन है वो एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। अब देखिए ये आपका इंक्लूड होता है, इसमें क्या क्या इंक्लूड होता है, आपके एक्सपीरियंसेस, आप किससे किससे प्रभाव आपके पर पड़ रहा है, आपके एनवायरनमेंट का बहुत ज़्यादा आपकी पर्सनालिटी पे एक इन्फ्लुएंस होता है। ओके, एंड आपको किस तरह की नॉलेज प्रोवाइड करी जा रही है एक इंडिविजुअल को उसकी पूरी ज़िंदगी में। अब देखिए एजुकेशन का जो आइडिया है वो यहाँ पे ये नहीं है कि सिर्फ हमको सर्टेन सब्जेक्ट्स को पढ़ाना है, बल्कि उनके अंदर एक ऐसी हैबिट्स को डेवलप करना है, एक एटीट्यूड को डेवलप करना है, ताकि वो जो मैंने आपको बताया ना कि फ्यूचर में जो भी आपकी प्रॉब्लम्स आ रही हैं आप उसको बहुत ही बेहतर तरीके से फेस कर पाओ। अब यहाँ पे जो प्लेटो है वो यहाँ पे यही कहते हैं कि एम यहाँ पे एजुकेशन का यही होना चाहिए कि हम हर चीज़ को देखने में, हर चीज़ की ब्यूटी को देखने में कैपेबल हो सके, हमारे अंदर परफेक्शन हो। उसके बाद एरिस्टोटल क्या कहते हैं, यहाँ पे देखिए हमें एजुकेट होना चाहिए ताकि हम अपने अंदर डेवलप कर सकें अपना जो एक तरीके से सुप्रीम ट्रूथ और ब्यूटी और गुडनेस को देख सकें, राइट। उसके बाद एंडरसन यहाँ पे ये कहते हैं कि जो एजुकेशन है वो क्या है, एक सोशल प्रोसेस है जिसमें कि जो इंडिविजुअल्स है मतलब कि बहुत सारी चीज़ों को सीखता है ताकि वो इस सोसाइटी में सर्वाइव कर सके। हम लोग क्या करते हैं ना, अगर हमारे पास एजुकेशन नहीं है तो हमको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है अपने आप को सर्वाइव करने के लिए। हमको मतलब कि एकदम फिर ले बहुत मेहनत कराई जाती है, क्योंकि देखिए आज के समाज में क्या है, अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है तो आपको, आप उसी जो ऑफिस में एसी के अंदर बैठ के काम कर रहा है बंदा, उससे आप ज़्यादा मेहनत कर रहे हो, लेकिन उसके कंपैरिजन में आपको बहुत ही कम पैसे मिलेंगे, और जो एसी में बैठ के बंदा काम कर रहा है उसको बहुत ही ज़्यादा पैसे मिलेंगे। ये एक डिफरेंस है कि आपके पास एजुकेशन होनी चाहिए, राइट। आगे बात करते हैं।
उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि जो एजुकेशन है वो क्या है, ट्रांसमिशन है ऑफ सोशल हेरिटेज। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे जो भी आपकी वैल्यूज होती, नॉलेज होती, स्किल्स होती हैं, वो हमारी जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र होती हैं, है ना। जैसे कि हमारे माता पिता ने उनकी जो भी वैल्यूज़ है, संस्कार है, वो उन्होंने अपने माता पिता से सीखे, तो वो हमको भी वही चीज़ सिखाएंगे कि तुम भी ऐसा करो। अब हमारी शादी होगी तो हम भी अपने जो बच्चे होंगे उनको वही चीज़ सिखाएंगे। ये पूरी प्रोसेस चलती रहती है। ओके, तो ये आपको ध्यान देना है। यहाँ पे सोशल हेरिटेज में क्या होता है कि जो ग्रुप्स होते हैं वो पास करते हैं अपनी भी जो चीज़ें हैं, अपने जो वैल्यूज़ हैं, उसको क्या करते हैं, अपने बच्चों को सिखाते हैं कि तुम किस तरीके से सोसाइटी में सोशल बिहेव करो। ओके, तो ये एक तरीके से क्या है, कॉन्शियस ट्रेनिंग है। अब ये क्या है, सिनोनिमस भी है आपकी सोशलाइजेशन का, किस तरीके से है। देखिए क्या होता है कि हम जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं ना, तो हम एजुकेशन की वजह से लोगों से सोशलाइज करते हैं, उनसे मिलते हैं, उनको लोगों को समझने की कोशिश करते हैं। तो ये एक बात है। अब देखिए वैसे ही हालांकि ये बहुत ही एक लिमिटेड सेंस में इस शब्द का यूज करते हैं, जैसे कि आपके फॉर्मल ट्रेनिंग में हो गई है ना, इंस्ट्रक्टर जो है वो आपको सिखा रहा है, इंस्टीट्यूशनल पैटर्न में जैसे कि आपके स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज में बस खाली एजुकेशन मात्र हमें एक किताबी चीज़ें हो गई हैं, हमें यहाँ पे अभी हमारे माइंड पे मतलब कि प्रैक्टिकली चीज़ें नहीं हैं आज की सोसाइटी में, है ना। क्योंकि अगर हम इंडिया के सिस्टम्स की बात करेंगे तो हमारे क्या है सिस्टम में कि अभी हमको सिर्फ किताबी ज्ञान मिल रहा है, हमको प्रैक्टिकली नहीं ज़्यादा चीज़ें सिखाई जाती हैं कि तुम बाहर जाके एक्सपेरिमेंट करो, है ना। ये सब चीज़ें हैं कि आपको सिर्फ यहाँ पे आप थ्योरम्स पढ़ोगे लेकिन आपको प्रैक्टिकली वो चीज़ नहीं करने को मिलता है। तो अभी बहुत ही लिमिटेड सेंस में यूज़ हो रहा है। आई होप कि इन फ्यूचर हमें यहाँ पे प्रैक्टिकली भी बहुत सारी चीज़ें करने को मिलेंगी। और अभी तो टेक्नोलॉजी बहुत ही ग्रो कर रही है, सो आई होप कि सब कुछ बेहतर होगा। सो यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे हमने एजुकेशन के बारे में समझा कि आखिर ये है क्या और इसका कंसेप्ट क्या है। सो आई होप कि यहाँ पे आपको क्लैरिटी हो गई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गाइस ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। आगे आपको बहुत ही बेहतर कंटेंट मिलने वाला है। मैं अपनी तरीके से पूरी कोशिश करूंगी कि आपको बेस्ट मैं यहाँ पे कंटेंट दे पाऊँ। Okay, thank you so much, keep learning guys.